होली में तो ठंडाई हर घर में बनाई जाती है, बिना इसके होली अधूरी होती है। और इस ठंडाई पाउडर को मैं हर साल घर पे बनाती हूँ और बना के इसको पूरे एक साल के लिए मैं स्टोर करके रखती हूँ। तो उस गर्मियों में आप इसे ठंडे दूध में डाल के बनाएँ या किसी ओकेज़न पे बनाएँ और सर्दियों में आप नॉर्मल दूध या फिर गर्म दूध में भी डाल के बना के पी सकते हैं। इस पाउडर से आप कुल्फ़ी भी बना के खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी कुल्फ़ी बनती है अगर इस पाउडर को आप एक चम्मच डाल दें तो बनाते समय। तो चलिए इस ठंडाई पाउडर को बनाते हैं। इसको बनाने के लिए गैस पे मैंने एक फ्राई पैन रखा है। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर दें। उसके बाद मैंने इसमें आधा कटोरी बादाम डाला है, आधा कटोरी काजू डाला है, आधा कटोरी ही खरबूजे का बीज डालेंगे। एक चम्मच इसमें मैंने काली मिर्च डाला है, दस से बारह इसमें इलायची डालेंगे, इलायची को छिलके के साथ ही डालें। आधा कटोरी ही इसमें पिस्ता डालेंगे तो पिस्ता हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इन सबको मीडियम फ्लेम पे ही हम एक से डेढ़ मिनट के लिए भूनेंगे, इससे ज़्यादा नहीं क्योंकि इसका मॉइस्चर जो है उसे ख़त्म करना है। यहाँ पे मैं एक इंच दालचीनी का टुकड़ा डाल रही हूँ, इसकी जगह पे आप दालचीनी का पाउडर भी डाल सकते हैं, पर इसको भी डाल के मैं हल्का सा रोस्ट कर लूँगी। आधा टुकड़ा मैंने जायफल का डाला है तो जायफल और दालचीनी ज़रूर डालें इसमें। इन सबको डाल के आधे मिनट के लिए भून लेंगे। और यहाँ पे फिर मैंने दो से तीन चम्मच खसखस डाला है। तो ये भी एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि ठंडाई में खसखस डालने से खसखस जो है ये पेट को ठंडा रखता है। तो इसको भी इसमें ज़रूर डालें। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा केसर डाल रही हूँ। अगर आपके पास केसर नहीं है तो इसकी जगह पे आप हल्दी का थोड़ा सा पाउडर डाल दें, क्योंकि इम्यूनिटी के लिए हल्दी पाउडर बहुत ही ज़्यादा बेस्ट होता है। तो बस यहाँ पे मैंने दो चुटकी केसर को मसल के डाला है और इसको भी इसमें रोस्ट कर लेंगे। एक कटोरी मैंने ये गुलाब के पत्ते हैं, इसको अच्छे से धो के मैंने हल्का सा तवे पे आप इसको सुखा लें या फिर आप एक से डेढ़ मिनट के लिए माइक्रोवेव कर लें। इसको भी मैंने इसमें कलर के लिए डाला है और इसमें खुशबू बहुत ही अच्छी आती है गुलाब के पंखुड़ियों से। तो बस इसमें डाल दें, इसको दो मिनट के लिए रोस्ट कर लें, उसके बाद इसको ठंडा हो जाने दें। बहुत ज़्यादा इस पर कलर नहीं लाना है या बहुत देर तक इसको भूनना नहीं है। और जब ये पूरी तरीके से ठंडा हो जाए तब आप इसको ग्राइंडिंग जार में डालें। यहाँ पे मैं आधा कटोरी इसमें मिश्री डाल रही हूँ। तो मिश्री डाल के पीसने से ये पाउडर बहुत अच्छे से पिस जाता है और थोड़ा सा इसमें मिठास भी आ जाता है। तो बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, केवल आधी कटोरी डालना है। आप इसकी जगह पे चीनी भी डाल सकते हैं, पर मैंने मिश्री डाला है। आधा टीस्पून मैं इसमें हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। इसको डालना पूरी तरीके से ऑप्शनल है, पर इम्यूनिटी के लिए ये बहुत ही अच्छा चीज़ है, क्योंकि इसमें जितने भी चीज़ हैं वो हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा देता है। और इनको पीस लेंगे और देखिए यहाँ पे मैंने बिल्कुल इसको पाउडर की तरह पीस लिया है। बहुत ही अच्छे तरीके से ये पिस गया है। तो मिश्री या चीनी डालने से बहुत ही अच्छे से ठंडाई पिस जाती है इसमें। इसके जितने भी इंग्रेडिएंट हैं बिल्कुल बारीक हो जाते हैं। तो बस इस तरीके से पीस लें और पीस के इसको इसको किसी थाली में या प्लेट में निकाल लें।
इसको अभी किसी डब्बे या कंटेनर में ना रखें क्योंकि ये थोड़ा सा जब ठंडा हो जाए और इसमें जो हल्का सा गर्माहट है वो भी बिल्कुल ठंडा हो जाए, पूरी तरीके से इसको ठंडा कर ले, उसके बाद आप इसको एयर टाइट कंटेनर में रख दें और इसको फ्रीज़र में नहीं रखना है, फ्रिज में रखना है और आप एक साल तक इसको बना के रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। तो इसी जार को मैंने लिया है और इसमें मैं थोड़े से ठंडाई बनाऊंगी अभी। तो देखिए थोड़ा सा इसमें अभी पाउडर लगा हुआ है, जो ठंडाई पाउडर है, तो मैंने इसमें दो ग्लास दूध डाला है। चार से पाँच चम्मच इसमें डालेंगे रूह अफ़ज़ा, तो इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। दो चम्मच इसमें ठंडाई पाउडर डालेंगे, दो चम्मच चीनी डालेंगे, तो मीठा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। जो मिश्री डाला है उससे ये इतना मीठा नहीं होता है, बस सभी जो ड्राई फ्रूट है वो अच्छे से पिस जाए इसलिए इसमें आधा कटोरी मिश्री डाल के पीसते हैं। चार से पाँच क्यूब मैंने इसमें आइस क्यूब के डाले हैं और बस इसको पल्स मोड पे चलाते हुए इसको अच्छे से एक से दो मिनट के लिए पीस लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने ठंडाई बना लिया है, बहुत ही झागदार ये ठंडाई बना हुआ है और बस इसको ग्लास में निकाल लेंगे। थोड़ा सा चाहे तो आप इसके ऊपर केसर भी डाल सकते हैं, थोड़ा सा इस पर ठंडाई पाउडर डाल दें और थोड़ा सा बिल्कुल फ्रेश इस पर गुलाब की पंखुड़ियाँ डाल दें और बस बहुत ही मस्त, बहुत ही टेस्टी ये ठंडाई बन के तैयार है। अगर आप एक ग्लास पीते हैं तो ये इसको पीने से बिल्कुल मन नहीं भरता, एक ग्लास दो ग्लास जितना पिए इसको पीने से मन नहीं भरता, बहुत ही टेस्टी ये ठंडाई बनता है। अगर आप कुल्फ़ी या आइसक्रीम वगैरह भी बना रहे हैं तो उसमें एक चम्मच आप ये ठंडाई पाउडर डाल दें, बहुत ही टेस्टी कुल्फ़ी बनता है और कुल्फ़ी का जो फ्लेवर होता है वो भी चेंज हो जाता है, बहुत ही अच्छा कुल्फ़ी बनता है। तो आप एक बार ट्राई ज़रूर करें। और देखिए यहाँ पे मैंने इसको सर्व भी कर लिया है, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी ये ठंडाई बना हुआ है और ये ठंडाई पाउडर है। जब ये पूरी तरीके से ठंडा हो जाए तो आप इसको बंद करके फ्रिज में रख दें, ये एक साल तक ख़राब नहीं होता है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, ये रेसिपी आपको भी बहुत पसंद आएगा। और इसमें मैंने जितने भी इंग्रेडिएंट डाले हैं वो हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो आप भी इस अच्छी सी ठंडाई को ज़रूर ट्राई करें।